Hi everyone, welcome to my YouTube channel Bismillah Diaries. तो गाइस इस चैनल पे आप लोगों को different job opportunities, part time jobs, internships, webinars, free courses and certificates के बारे में अपडेट्स मिलती रहती है। तो गाइज आज का अपडेट आया हुआ है यूपीएससी की तरफ से, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आई हुई नई रिक्रूटमेंट के बारे में। तो नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो 56 है, जिसके लिए हर कोई बंदा अप्लाई कर सकता है। Both male and female candidates apply कर सकते हैं, चाहे बंदा किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता हो, schedule caste, schedule tribe, general, OBC, किसी भी कैटेगरी से वो भी अप्लाई कर सकता है। तो पोस्ट की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ पोस्ट को रिलीज़ किया गया है। क्वालिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो डिप्लोमा होल्डर वो भी अप्लाई कर सकते हैं, एनी डिग्री होल्डर वो भी बंदा अप्लाई कर सकता है। किसी का MBBS हो उसके लिए भी अलग से पोस्ट को रिलीज़ किया गया है, किसी का पीजी हो किसी भी रेलेवेंट डिसिप्लिन में वो भी अप्लाई कर सकता है। सो गाइज इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स देने वाली हूँ। उससे पहले उससे पहले अगर आप लोग पहली बार मेरी चैनल पे विजिट करें तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेड बटन पे क्लिक कीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसी डिफरेंट अपडेट्स के बारे में इन्फो मिले। तो गाइस बात करते हैं इनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में कि कितनी पोस्ट को आउट किया गया है, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या रहता है इन पोस्ट का। तो guys total number of post जो है वो 56 है। तो क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो guys any diploma holder apply कर सकता है, प्लस एनी डिग्री, किसी की भी कोई भी डिग्री होगी वो भी अप्लाई कर सकते हैं। MBBS डिग्री वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जिसका पीजी रेलेवेंट डिसिप्लिन होगा वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो गाइस क्वालिफिकेशन की बात तो हो गई, अब हम बात करते हैं कि किस पोस्ट पे कितनी वैकेंसीज़ को आउट किया गया है। तो असिस्टेंट डायरेक्टर वाले पोस्ट पे एक वैकेंसी को आउट किया गया है, स्पेशलिस्ट ग्रेड थर्ड असिस्टेंट वाले पोस्ट पे सिक्स वैकेंसीज़ को आउट किया गया है। जो बाकी एंड बाकी 49 vacancies for the post of specialist grade third professor पे आउट की गई है, जिसके लिए MBBS candidates apply कर सकते हैं। सो गाइज़ ये रही पोस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन। सो गाइज़ अब हम बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट्स है क्या, कब आप लोगों को अप्लाई करना है, कब से एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही है, आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है। ओके, तो गाइस अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। तो लास्ट डेट जो है अप्लाई करने का वो है twenty eighth of January 2021। Remember the date twenty eighth of January 2021। तो आप इस डेट तक अप्लाई कर सकते हैं। ओके अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो आप लोगों को टोटल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे करने हैं, only twenty five rupees. Okay, and जो शेड्यूल का schedule tribe P H women candidates हैं उन लोगों को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है, अदरवाइज जो एप्लीकेशन फ़ी है वो ओनली ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। और गाइज़ अगर हम एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट जो है वो फोर्टी इयर्स है। एंड बाकी रिलैक्सेशन जो आप लोगों को एप्लीकेबल है on the basis of different categories वो आप यहाँ पे इस नोटिफिकेशन पे चेक कर सकते हैं किसकी कितनी रिलैक्सेशन दी गई है एज में। ओके।
तो आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, आप लोगों को इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही अप्लाई करना होगा। वहाँ पे फॉर्म वगैरह फिलअप करना होगा। पहले तो आप लोगों को अकाउंट क्रिएट करना है, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है एंड बाकी सारे डिटेल्स आप लोगों को इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिलेंगी। एंड बाकी अगर आपको ज़्यादा कुछ जाना होगा इस नोटिफिकेशन के बारे में तो इसका पीडीएफ लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हो। So guys this is all about the recruitment. अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए मेरी यूट्यूब चैनल को, ताकि आप लोगों को ऐसी डिफरेंट अपडेट्स के बारे में पता चले। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम।